चेहरे पर chandan powder kaise lagaye, जाने पांच तरीके। chandan powder on face. चेहरे पर चंदन का पाउडर लगाने से मुहासों, दाग धब्बों से छुटकारा मिल सकता है। जाने चेहरे पर chandan powder kaise lagaye. चंदन की लकड़ी का उपयोग पूजा पाठ में किया जाता है। इसके अलावा चंदन की लकड़ी का इस्तेमाल स्किन केयर और हेयर केयर के लिए भी किया जाता है। कई लोग चंदन की लकड़ी को घिसकर पेस्ट निकालते हैं और फिर उसे अपनी त्वचा या बालों पर लगाते हैं। वहीं कई लोग चंदन की लकड़ी से बना पाउडर यूज करना पसंद करते हैं। चंदन का पाउडर लगाने से बढ़ती उम्र के लक्षण कम होते हैं, मुहासों और ब्लैकहेड्स से छुटकारा मिलता है। साथ ही चंदन का पाउडर लगाने से चेहरे से दाग धब्बे, रेडनेस और सूजन भी। अगर आप अपने चेहरे पर चंदन का पाउडर लगाएंगे तो इससे स्किन चमकदार, ग्लोइंग, मुलायम और बिल्कुल क्लियर नजर आएगी। इसलिए आप चाहें तो अपने चेहरे पर चंदन के पाउडर को अप्लाई करना शुरू कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर चेहरे पर चंदन का पाउडर कैसे लगाएं, चेहरे पर chandan powder kaise lagaye या फिर चेहरे पर chandan powder में क्या मिलाकर लगाना चाहिए। एक, chandan powder और गुलाब जल। आप अपने चेहरे पर chandan powder में गुलाब जल मिलाकर लगा सकते हैं। इसके लिए आप एक चम्मच चंदन का पाउडर लें, इसमें एक माइनस दो चम्मच गुलाब जल डालें। अब इस पेस्ट को अपने पूरे चेहरे पर लगाएं। पंद्रह माइनस बीस मिनट बाद चेहरे को ताजे पानी से धो लें। रोजाना chandan powder और गुलाब जल को चेहरे पर लगाने से स्किन हाइड्रेट बनेगी, साथ ही दाग धब्बों से भी छुटकारा मिलेगा। दो, chandan powder और एलोवेरा जेल। आप चेहरे पर चंदन के पाउडर में एलोवेरा जेल मिलाकर भी लगा सकते हैं। चंदन का पाउडर और एलोवेरा जेल लगाने से मुहासों, दाग धब्बों से छुटकारा मिल सकता है। इसके लिए आप एक चम्मच chandan powder लें, इसमें दो चम्मच एलोवेरा जेल मिक्स करें और फिर चेहरे पर लगा लें। आधे घंटे बाद चेहरे को ताजे पानी से धो लें। अच्छे रिजल्ट के लिए आप सप्ताह में दो माइनस तीन बार चंदन और एलोवेरा फेस पैक को लगा सकते हैं।
तीन।
chandan powder और दूध। आप अपने फेस या चेहरे पर chandan powder में दूध मिक्स करके भी लगा सकते हैं।
दूध।
इसके लिए आप chandan powder में दूध डालकर पेस्ट तैयार कर लें। इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं। 20 मिनट बाद चेहरे को ताजे पानी से धो लें। कच्चा दूध आपके चेहरे की स्किन को क्लींज करेगा, साथ ही त्वचा मॉइस्चराइज भी होगी। चार, chandan powder और शहद। आप चंदन के पाउडर में शहद मिलाकर भी अपने चेहरे पर लगा सकते हैं।
शहद में मॉइस्चराइजिंग गुण होते हैं। इससे आपके चेहरे की स्किन सॉफ्ट बनेगी, साथ ही त्वचा पर निखार भी आएगा। इसके लिए आप एक चम्मच चंदन के पाउडर में आधा चम्मच शहद मिलाएं। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं। आप chandan powder और शहद के पेस्ट को अपने चेहरे पर सप्ताह में एक माइनस दो बार लगा सकते हैं। पाँच। chandan powder और दही। चंदन के पाउडर में आप दही मिलाकर चेहरे पर लगा सकते हैं। इसके लिए आप चंदन के पाउडर में दही मिक्स करें। अब इस फेस पैक को अपने चेहरे पर लगाएं। 20 मिनट बाद चेहरे को ताजे पानी से धो लें। इससे आपके चेहरे की चमक बढ़ेगी, स्किन सुंदर और चमकदार भी नजर आएगी। अगर आप अपने चेहरे पर चंदन का पाउडर लगाएंगे तो इससे स्किन चमकदार, ग्लोइंग, मुलायम और बिल्कुल क्लियर नजर आएगी। इसलिए आप चाहें तो अपने चेहरे पर चंदन के पाउडर को अप्लाई करना शुरू कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब की। Thanks for watching. Tata, bye bye, take care.